हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल पर। जी हाँ, टाइटल तो आपने रीड कर लिया है। इस वीडियो के माध्यम से आपको बतलाऊंगा कि cipla cipla एक मल्टीबैगर हो सकता है। उसके अब रीजन जानेंगे कि ये मल्टीबैगर स्टॉक क्यों हो सकता है। रीजन जाने के तरीके दो होंगे, एक होगा technical analysis और एक होगा fundamental analysis. तो fundamental analysis में शेयर करूंगा कि इसके प्रॉफिट लॉस कैसे है, शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है, और हम जानेंगे कि ये स्टॉक की ग्रोथ आगे कैसे हो सकती है। और जो technical analysis रहेगी उसमें हम शेयर करेंगे कि आप इसमें एंट्री कब कर सकती हो, एग्जिट कब कर सकती हो। तो रिसर्च करने स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चाहो तो आप चैनल को बाद में भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लेकिन एक काम पक्का करके जाना, जो आपको वहाँ लाइक दिख रहा होगा, लाइक बटन, उसको प्रेस करके पक्का जाना। और साथ में चैनल में कमेंट कीजिए जो भी आपके कुछ कमेंट है। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे किसी स्टॉक की एनालिसिस करूँ तो डेफिनेटली नीचे आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका एक अलग से वीडियो बना दूँगा। और एक बात बोलूँगा, वीडियो को शेयर पक्का करके जाना, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोस को बनाने में। तो आपका एक जो शेयर है वो काफ़ी हेल्प करेगा हमारे चैनल को ग्रो करने पर। तो आप शेयर कर सकते हो उसको अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक में, सोशल मीडिया प्रोफाइल्स में, या व्हाट्सएप में, या टेलीग्राम के माध्यम से भी आप इसको शेयर कर सकते हो। अब आपको लेके चलता हूँ पहले मैं इसके fundamental analysis की तरफ, ठीक है। तो fundamental analysis देख लेते हैं इसकी क्या है। तो आ, दोस्तों ये cipla का पहले हम fundamental analysis करेंगे। दोस्तों जो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है आपका ऑलमोस्ट उनसठ हज़ार नौ सौ पंद्रह करोड़ के आसपास है। काफ़ी अच्छा मार्केट कैपिटल है इसका। और जो अभी ये स्टॉक करंट प्राइस का ट्रेड कर रहा है आज की डेट में, ये है सात सौ बयालीस रुपये पचास पैसे के आसपास, ठीक है। और इसका मैं अगर बात करूँ डिविडेंड यील्ड पॉइंट फोर्टी है, पॉइंट फोर जीरो है, जो काफ़ी अच्छा नहीं है, ठीक है। इसका डिविडेंड यील्ड काफ़ी अच्छा नहीं है। मैं आपको बतला देता हूँ, मैंने एक छोटी सी रिसर्च भी करी है डिविडेंड यील्ड के ऊपर, मैं आपको बता देता हूँ वो क्या है। अगर इसका मैं लास्ट टेन ईयर का आ, इसका डिविडेंड निकालता हूँ, पे आउट कि इसने कितना डिविडेंड लास्ट दस साल में दिया है, तो अगर मैं देखूँ तो इसने लास्ट दस सालों में दो सौ परसेंट का डिविडेंड दिया है cipla ने। और जो इसकी फेस वैल्यू है दो रुपये के आसपास की इसकी फेस वैल्यू है। तो मैं अगर इसका परसेंटेज निकालता हूँ तो चार रुपये के आसपास आता है, मतलब दस सालों में मात्र चार रुपये का ही डिविडेंड इसने पे किया है। इन शॉर्ट अगर दोस्तों बोलूँ तो इसका जो डिविडेंड यील्ड है वो काफ़ी लो है लास्ट दस सालों का, मतलब इतना अच्छा खासा डिविडेंड इसने पे अभी तक नहीं किया है कंपनी ने। बाकी अब आगे लेके चलता हूँ उसके अपने प्रॉफिट एंड लॉस शेयर करने से पहले एक छोटा सा और उदाहरण शेयर कर देता हूँ। कंपनी ने हाल फिलहाल में अपना जो डेट है रिड्यूस किया है, ठीक है। कंपनी में सिर्फ एक ही मात्र एक जो डाउन बैक है स्टॉक में वो ये था कि कंपनी पे ब्रोइंग बहुत ज़्यादा थी, उसने लोन बहुत ज़्यादा ले रखा था, कर्जा, जिस वजह से उसको इंटरेस्ट ज़्यादा पे करना पड़ता था। और हाल फिलहाल के दिनों में इसने अपना कर्जा भी बहुत कम किया है, जो इस कंपनी के लिए काफ़ी अच्छी बात हो सकती है फ्यूचर में, ठीक है। अभी आगे आगे आपको दिखलाऊंगा इसके लोन्स क्या है, ठीक है। अगर आप बात करो पीयर्स कंपैरिजन की, अपने जो टॉप टेन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी में से टॉप थ्री में आती है। मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से भी नंबर तीन में है ये, उनसठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है टोटल इसका बताया मैंने जैसे आपको। तो एक कंपनी अपने जो फार्मास्यूटिकल्स है उसमें टॉप थ्री में आती है। और नंबर वन कंपनी तो नहीं है ये उसे मार्केट कैप के हिसाब से, लेकिन हाँ ये कंपनी नंबर थ्री में आती है। अब आगे लेके चलता हूँ आपको जो इसके क्वार्टरली रिजल्ट है इस इस महीने के। अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके हर साल क्वार्टर के रिजल्ट लगातार मार्च 2018 से लगातार इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो एक अच्छा इसके लिए एक अच्छी खबर है कि हर साल इसके जो क्वार्टर रिजल्ट है वो इंक्रीज़ हो रहे हैं और एक अच्छे नंबर से इंक्रीज़ हो रहे हैं इसके लिए, ठीक है। अगर बात करता हूँ उसका मैं नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो last quarter के कंपैरिजन में इसने अच्छा खासा प्रॉफिट शो किया है। इस बार छः सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट शो किया है इसने, एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है नेट प्रॉफिट में भी, ठीक है। और अगर ईपीएस देखो, ईपीएस की मैं बात करूँ अर्निंग पर शेयर, तो अर्निंग पर शेयर में भी अच्छी खासी ग्रोथ देखी गई है लास्ट दिसंबर 2018 से लेके सितंबर 2020 तक। आप ये करेंटली जो अर्निंग पर शेयर है वो आठ रुपये पच्चीस पैसे के आसपास है, जो पहले सात रुपये सत्रह पैसे के आसपास था। तो एक काफ़ी अच्छी बात है कि कंपनी ओवरऑल क्वार्टरली ग्रोथ कर रही है। दोस्तों बात करते हैं इसके मेन प्रॉफिट एंड लॉस, जो हमारे ईयरली प्रॉफिट एंड लॉस होते हैं। तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका जो नेट प्रॉफिट है वो साल भर साल इंक्रीज़ हो रहा है मात्र लास्ट कुछ सालों में, ठीक है। तो मतलब इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट नेट प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ हो रहा है धीरे धीरे करके। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कंपनी के लिए, कंपनी अपना net profit yearly to yearly basis में इंक्रीज़ कर रही है, काफ़ी अच्छी बात है कंपनी के लिए। दोस्तों जो प्रॉफिट का जो मार्जिन है वो last quarter लास्ट ईयर की कंपैरिजन में काफ़ी छोटा है, ठीक है। लास्ट अगर 2019 में इसका प्रॉफिट देखोगे मार्च 2019 में तो पंद्रह सौ अट्ठाईस करोड़ का था, इस साल इसको 2020 में पंद्रह सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास हुआ, मतलब मात्र प्रॉफिट में आप बोल सकते हो कि तेईस करोड़ की ग्रोथ देखी गई है। मात्र लगता है पर्सनली कि ये ग्रोथ फ्यूचर में काफ़ी बड़ी हो सकती है। मुझे लगता है कि अगले साल एक अच्छा ये प्रॉफिट शो कर सकती है कंपनी, क्योंकि पता है जैसे आपको ड्यू टू कोविड इसके जो फार्मा की दवाइयाँ हैं, मतलब इसकी जो दवाइयाँ मेडिसिन वो ज़्यादा कंज्यूम होने लगी है। इस वजह से मुझे लगता है कि डेफिनेटली नेक्स्ट क्वार्टर में, मतलब नेक्स्ट ईयर में ये एक अच्छा प्रॉफिट शो कर सकती है। तो ध्यान में रखिए स्टॉक को, डेफिनेटली आपको अच्छे रिटर्न दे सकती है फ्यूचर में। अब आगे लेके चलते हैं इसके कैश फ्लो में। तो कैश फ्लो में 2020 में इसमें दो सौ चौंतीस करोड़ के आसपास का नेट कैश फ्लो है, जो एक अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं इसके सीजनलिटी पैटर्न में। तो दोस्तों सीजनलिटी पैटर्न इसका काफ़ी अच्छा है। या दोस्तों अगर मैं प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करूँ तो प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट थर्टी सेवन परसेंट के आसपास है और एफ I eyes और डी I eyes भी इसको होल्ड करती है। और कुछ जनरल पब्लिक इसमें नामात्र।
तेईस परसेंट के आसपास जनरल पब्लिक इसमें है अभी। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका है, तो आप डेफिनेटली इसको लुकआउट कर सकती हो और मुझे लगता है फ्यूचर में एक अच्छी ग्रोथ ये दिखा सकती है कंपनी। ठीक है, अब बात करेंगे इसका टेक्निकल रुझान की, technical analysis क्या मुझे कह रही है। और मेरे हिसाब से पर्सनली technical analysis को आप पक्का देख के जाना, क्योंकि technical analysis ही आपको बतलाएगा कि कब आपको एंट्री करनी है, कब आपको एग्जिट करना है और कब आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है। तो ये तीन चीज़ें अगर आपको पता है तो डेफिनेटली आप स्टॉक में बने रह सकते हो फ्यूचर के लॉन्ग टर्म के लिए। और मैं पर्सनल बतलाऊंगा कि मैं किस एंट्री में किस प्राइस में इसको एंटर करूँगा और मेरा target क्या रहेगा, long term target, short term target और हमारा stoploss क्या रहेगा इस स्टॉक में। मैं टेक्निकल के माध्यम से आपको समझाऊंगा। तो अब लेके चलता हूँ आपको technical analysis की तरफ। तो देखो मैं स्टॉक तो, तो दोस्तों देख सकते हो कि स्टॉक के जो करंट वैल्यू सात सौ बयालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और मेरे हिसाब से ये जो प्राइस है एक बाय प्राइस बनता है। अब ये प्राइस बाय प्राइस क्यों बनता है मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। मैं आपको ट्रेडिंग व्यू लेके चलता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो ट्रेडिंग व्यू मैंने इसका चार्ट खोला हुआ है। इसको चार्ट को मैं इसको मंथली में कन्वर्ट करूँगा, क्योंकि मैं आपको साथ एक ऐसा टेक्निकल शेयर करूँगा जो आपको शायद अच्छा भी लगे देखने में। देख सकते हो दोस्तों ये जो अभी आपको दिख रहा है ये टेक्निकल। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले इसमें एक छोटी ट्रेंड लाइन खींचता हूँ। दोस्तों अगर इसको आप ट्रेंड लाइन मिलाते हो यहाँ से देख सकते हो इसने एक, एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया था शेयर ने, काफ़ी पहले इसने एक ब्रेकआउट दिया था। तो अगर आपको याद होगा यहाँ पर सात छः सौ पचपन रुपये के आसपास मैंने खुद आपको पहले एक बार इसको बाय के लिए कहा था। तो मैं आपको पहले वो एक छोटा सा स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ कि हमने क्यों कहा था इसको बाय को। तो हमने वो बाय इसलिए कहा था क्योंकि दोस्तों देख सकते हो कि इसने एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट किया दिया था इसने यहाँ पर उस समय। ठीक है, ये आपका ऑलमोस्ट जुलाई अगस्त के आसपास का है जब इसने एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट दिया था मंथली चार्ट के हिसाब से छः सौ पचपन रुपये के आसपास मैंने आपको बाय बोला था और हमारा target सात सौ नब्बे रुपये के आसपास का इसका target था आई थिंक। मैं आपको भी इस, इसका दिखा देता हूँ, ये रहा। तो आप देख सकते हो क्लियर हमने मेंशन किया छः सौ पचपन रुपये के आसपास उसका बाय हमारा एक्टिव हुआ है और हमारा जो target है सेवन एट सेवन का हमारा इसमें target था। ठीक है, तो ये जो मैंने जो आपको ट्रेड दिया था ये हमारा ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट था मंथली में, उस वजह से मैंने दिया था आपको। ये तो हो गई छोटा सा व्यू था हमारा, ये शॉर्ट टर्म व्यू था हमारा छः सौ पचपन में भी। अगर आपने अभी तब से इसको होल्ड कर रखा तो बढ़िया, नहीं कर रखा तो एक दोबारा अपॉर्चुनिटी मुझे दिख रही है इस स्टॉक में और डेफिनेटली मुझे लगता है इस अपॉर्चुनिटी को आपको कैश करना चाहिए क्योंकि इसके last quarter के जो प्रॉफिट है काफ़ी अच्छे आए हैं और मुझे लगता है कि नेक्स्ट क्वार्टर इसका बहुत अच्छा होने वाला है। ठीक है, अब आप तो हो गई न्यूज़ की बात, अब आपके लेके चलता हूँ सीधा डायरेक्ट चार्ट की तरफ। तो चार्ट अगर आप देखोगे, मैं आपको ये समझा रहा था चार्ट में, ठीक है, ये हमारा ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ था, एक, एक अच्छा का ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ था, हमने यहाँ पर बाय किया था इसको। अब एक बाय दोबारा इस पर दोबारा जनरेट हो रहा है, अब वो जनरेट हो रहा है मल्टी जो बाय बनता है वो बनता है मल्टी ईयर ब्रेकआउट। ठीक है, देख सकते हो दोस्तों ये मंथली मैंने चार्ट खोला हुआ है इसका और इसने मंथली में एक ब्रेकआउट दिया है। अगर आप ध्यान से देखो कि ये मंथली में इसने ब्रेकआउट दिया है तो इससे डेफिनेटली एक मंथली का इसमें एक ब्रेकआउट हुआ है जो मुझे लगता है आपको इसको बाय करके चलना चाहिए और अपने रडार में इसको रखना चाहिए। देख सकते हैं मंथली इसने ब्रेकआउट दिया है। ठीक है, ये सात सौ इक्यावन रुपये के आसपास इसका मंथली ब्रेकआउट है और जो आपका तो देख सकते हो इसने एक मंथली ब्रेकआउट दिया है और मेरे हिसाब से ये मंथली ब्रेकआउट सस्टेन कर सकता है स्टॉक का, ठीक है। तो इस स्टॉक को आप ब्रेकआउट को ध्यान दीजिए, इसने यहाँ पर मंथली ब्रेकआउट दिया है और डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये स्टॉक सात सौ पचास रुपये में एक अच्छा खासा बाय बनता है। दोबारा से डिप में देख सकते हो ये क्लियर, ये क्लियर एक मंथली ब्रेकआउट है और मेरे हिसाब से आपको सात सौ पचास रुपये के आसपास इसको डेफिनेटली बाय करना चाहिए और जो आपको stoploss लगाना चाहिए वो छः सौ सत्तर रुपये के आसपास का लगाना चाहिए, ठीक है। अब आप बोलोगे सर इसके target क्या निकल के आते हैं, तो दोस्तों देखो target मैं आपको सिंपल आपको बतला देता हूँ। इसके target मेरे तीन target है इसके, मैं आपको target बता देता हूँ। इस target के लिए आपको लेके चलता हूँ ज़ीरोधा के चार्ट में। तो दोस्तों मेरा जो कॉन्सेप्ट है, देखिए दोस्तों जैसे मैं इस, इसमें मेंशन कर देता हूँ, हमने मान लीजिए अगर ये सात सौ पचास रुपये के आसपास इसको बाय करा है, हमारा जो stoploss है जैसे मैंने बताया आपको छः सौ सत्तर रुपये के आसपास का हमारा इसका stoploss रहेगा, ठीक है। तो अगर हमने इसको सात सौ पचास और सात सौ बयालीस रुपये के आसपास करो हम बाय कर रहे हैं इस स्टॉक को और छः सत्तर का हमारा stoploss है, तो अगर आप आपस में इसको माइनस करेंगे तो हमारा target हमेशा डबल लेना चाहिए। तो सात सौ बयालीस में हमने इसको बाय किया, हमारा stoploss निकल कर था छः सत्तर रुपये का, तो बहत्तर रुपये के आसपास का हमारा इसका stoploss आता है, ठीक है। तो हम बहत्तर रुपये को डबल इसमें जोड़ देंगे तो हमारा जो फर्स्ट target निकल के आता है इसका वो है आठ सौ छियासी रुपये। तो मेरा इसका जो फर्स्ट target है बता देना चाहता हूँ आपको, जो फर्स्ट target रहेगा हमारा, फर्स्ट target मेरा जो इसका निकल के आता है वो है आठ सौ छियासी रुपये, ठीक है। और जो मेरा इसका फाइनल target है, फाइनल target मतलब तो फाइनल target आप बोल सकते हो, सेकंड target वो मेरा है इसमें एक हज़ार पचास रुपये का। ये फाइनल target मेरा एक हज़ार पचास रुपये का कैसे मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसके लिए मुझे आपको दोबारा लेके चलना पड़ेगा ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में। तो अगर आप ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में इसको देखते हैं दोस्तों, तो दोस्तों अगर आप ट्रेडिंग व्यू थोड़ा सा इसमें बैक जाते हो पुराने के पुराने में, तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो, तो ये उन्नीस सौ निन्यानवे का चार्ट है और उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास इसने एक हाई लगाया है स्टॉक ने, देख सकते हो ये एक हज़ार पैंसठ का। तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली स्टॉक अगर यहाँ पर सपोर्ट लेता है, जो मैंने बताया आपको सात सौ पचास रुपये के आसपास सपोर्ट लेता है, अगर सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो डेफिनेटली इसका एक हज़ार पचास तक तो रास्ता पूरा का पूरा खुला है, ठीक है। एक हज़ार पैंसठ तो ये आराम से आपको दिखा सकता है, मतलब एक हज़ार पचास के लेवल आपको आराम से दिखा सकता है। एक हज़ार पचास तक के लेवल तो उसके आराम से खुले हैं, मतलब आप बोल सकते हो अगर आप इसको सात सौ बयालीस रुपये के आसपास भी बाय करते हो जैसे मैंने आपको बताया, तो मेरे हिसाब से आपको आराम से ये जो अपसाइड दिखा सकता है वो है एक हज़ार पैंसठ तक अपसाइड है, मतलब ये ऑलमोस्ट जो अपसाइड निकल के आता है ये फोर्टी परसेंट का अपसाइड है। तो मेरे हिसाब से स्टॉक अभी आपको हाल फिलहाल में एक फोर्टी परसेंट के रिटर्न तो आराम से दिखा सकता है। आपको मैंने stoploss बता दिया है। अगर आप सात सौ बयालीस रुपये के आसपास में एंट्री लेते हो, ठीक है, सात सौ बयालीस रुपये के आसपास में एंट्री लेते हो तो आपका stoploss होना चाहिए आपका छः सौ सत्तर रुपये के आसपास का। और जो target हमारा है पहला वो है आठ सौ छियासी रुपये का, और दूसरा target जो हमारा निकल के आता है इसमें हज़ार पचास रुपये का, ठीक है। अभी दोस्तों मल्टीबैगर कैसे हो सकता है, अब तीसरा हम एक इसका पहलू जान लेते हैं। तो तीसरा दोस्तों इसका पहलू है, देखो कंपनी की ग्रोथ फ्यूचर में अच्छी हो सकती है, तो मैं भी मान रहा हूँ या आप भी मान रहे हो। और इसमें आपको क्या करने की आवश्यकता है, मल्टीबैगर कैसे होगा, आपको बहुत सिंपल है। देखो फर्स्ट target सेकंड target जब आपका अचीव हो जाए तो आपको वहाँ पर एक छोटा सा दिमाग चलाना होता है। दिमाग कैसे चलाओगे आप, आप पहले अपना कैश को हल्का करोगे, मतलब जो भी आपने इसमें इन्वेस्ट कैपिटल लगाई है आप उसको पहले हल्का कीजिए एक हज़ार पचास के target के बाद। उसके बाद आप क्या करोगे, आप अपना stoploss लगा लोगे कॉस्ट टू कॉस्ट। उसके बाद आप इसको कैरी फॉरवर्ड करोगे और इसको होल्ड करोगे कम से कम चार से पाँच साल के लिए, जो मुझे लगता है कि नेक्स्ट चार पाँच साल में ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छी रिटर्न दे सकता है। अगर कंपनी का, अगर आप कंपनी की अगर दस साल की C A C A ji are भी देखोगे तो मात्र एट परसेंट के आसपास है। तो अगर आप चाहते हो कि कंपनी आपको एटलीस्ट डबल और यहाँ से आपको डबल प्रॉफिट दे के जाए तो आपको एटलीस्ट चार से पाँच साल तो इसमें वेट करना पड़ेगा। और वेट करने का तरीका आपको मैंने समझा दिया है। सेवन फोर्टी टू के आसपास को आप बाय कर सकती हो, सिक्स सेवेंटी के आसपास का stoploss रहेगा हमारा, और जो stoploss रहेगा क्लोजिंग बेसिस में रहेगा। कम से कम एक कैंडल उसके नीचे क्लोज कर दे तो आपका हमारा stoploss हिट हो जाएगा। target हमारा है एट एट सिक्स का फर्स्ट target रहेगा, उसके बाद एक हज़ार पचास का सेकंड target रहेगा और थर्ड target हमारा पंद्रह सौ रुपये का, जो एक ऑप्शनल है, वो डिपेंड करता है कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस में, ठीक है। कंपनी इसकी न्यूज़ देखोगे दोस्तों तो इसने cipla लॉन्च किया है, इसने कोविड जी को लॉन्च किया है, जिसमें।
कर माया को अहंकार मत कर, काया को अभिमान, काया गार से काची। हो काया गार से काची रे जैसे ओसरा मोती। झोंका पवन का लग जाए, झपका पवन का लग जाए, काया धूल हो जासी, काया तेरी धूल हो जासी।